रेनी सीज़न जितना इंजॉयफुल लगता है, उतनी ही घर में परेशानियाँ लेकर भी आता है। बहुत सारी छोटी छोटी परेशानियाँ हमारे घर के अंदर आती हैं। जितना सुकून हमें बाहर मिलता है, उतनी ही परेशानियाँ अंदर देखने को भी मिलती हैं। ऐसे में हमें कुछ टिप्स, हैक्स, ट्रिक्स पता लग जाएँ तो हमारा काम काफ़ी आसान हो जाएगा। So hi everyone, welcome back to the channel my home hacks. आज के इस वीडियो में मैं आपसे कुछ मानसून हैक्स शेयर करने वाली हूँ। आई होप कि आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है और पसंद भी आएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हम में से कई लोगों की हैबिट होती है कि वॉशरूम में हमने कपड़े चेंज किए तो वहीं पर टांग के रख देते हैं, बट रेनी सीजन इसके लिए बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं है, अवॉइड करिए। आपने जब भी कपड़े चेंज किए या नहाने के बाद वहाँ पर छोड़ दिए तो उनको छोड़ना नहीं है, जस्ट के जस्ट आप निकाल लीजिए, चाहे फिर वो धुलने वाले कपड़े हों, हैंड वॉश कर रहे हैं फिर तो आप वहीं के वहीं धुल सकते हो। अगर आप मशीन वॉश कर रहे हैं तो उससे पहले आप मशीन में डालने के पहले या लॉन्ड्री में डालने के पहले एक बार आप उनको बाहर ज़रूर से सुखा लीजिए। इससे जो इसकी स्मेल होती है और जो बैड ऑर्डर्स होते हैं वो हट जाते हैं, और जो अगर आप लॉन्ड्री में डालेंगे ना तो उसके बाद उसमें लॉन्ड्री बास्केट में भी उसकी स्मेल नहीं आएगी। फ़ैन में छोड़ दीजिए या आप नेचुरल एयर में भी छोड़ सकते हैं। उसके बाद 10 से 15 मिनट बाद, एक घंटे बाद जब भी आपका हाथ लगे आप उनको उठाकर लॉन्ड्री बास्केट में डाल सकते हैं। इससे आपके कपड़ों में स्मेल नहीं आएगी और अगर 2-3 दिन बाद भी लॉन्ड्री लगा रहे हैं तो वो लॉन्ड्री बास्केट में भी स्मेल नहीं आएगी। जस्ट सेम वॉशरूम से निकल रहे हैं तो आप नीचे जितना भी सामान रखा है उसको आ, आ, कहीं पर भी हैंग करिए या रखिए। वाइपर लगाने के बाद आप बाथरूम को थोड़ा सा खुला छोड़ दीजिए, ताकि बारिश के मौसम में होता क्या है, जल्दी से चीज़ें सूखती नहीं है, चाहे वो फर्श हो कपड़े हो। उसके लिए एक ऐसे गेट खोल के छोड़ देंगे तो बाहर की जो हवा आएगी या फिर फैन की जो हवा चलेगी उससे बाथरूम आपका बहुत जल्दी ड्राई हो जाएगा। घर के तौलिए, टॉल्स सब लोग अपनी अपनी यूज़ करते हैं, बट यहाँ पर क्या होता है, हम अपने मोटे मोटे जो टॉल्स रेगुलर यूज़ करते हैं वो बारिश के मौसम में जल्दी से सूखते नहीं हैं, तो उनकी जगह आप यूज़ करें इस तरह के कॉटन के या फिर माइक्रोफाइबर टॉल्स। इससे बहुत जल्दी ड्राई भी हो जाते हैं, जो हम उसकी सोकिंग पावर होती है वो भी काफ़ी अच्छी होती है, जल्दी से ड्राई भी हो जाती है और अपनी बॉडी को भी जल्दी से ड्राई कर देती है, कर देती है। तो मैं इस मौसम में चेंज कर देती हूँ अपने टॉल्स को, जितने भी हैं सारे माइक्रो फाइबर क्लॉथ्स है यूज़ करती हूँ, चाहे वो फेस टॉल हो या फिर हमारी रेगुलर टॉल्स हो उसको। उसके बाद जब भी लॉन्ड्री बास्केट में डालें आप आ, उसका भी ध्यान रखें। लॉन्ड्री बास्केट अगर आपकी इस तरह से थोड़ा सा जिसमें एयर पास होती रहे वैसी वाली ख़रीदें, इससे अंदर जो स्मेल हो जाती है ना सारे कपड़ों इकट्ठा डालने के बाद, वो नहीं होगी, एयर सर्कुलेशन प्रॉपर रहेगा। एंड नेक्स्ट ट्रिप हमारे किचन टॉल्स होते हैं, उनको बहुत अच्छे से आप वॉश करके रखिए। बस आप ध्यान रखिए कुछ सेट्स आप रख लीजिए कि हमें हफ्ते में महीने में इन्हीं का यूज़ करना है, या आप वन वीक के बाद वॉश करके रख देते। ऐसे में जो अल्टरनेट टॉल्स हैं वो आपकी यूज़ होती रहेंगी। सारी टॉल्स एक साथ गंदी नहीं होती हैं, नैपकिन्स गंदी नहीं होती हैं। आप डिफरेंट डिफरेंट साइज़ के किचन में नैपकिन्स रख सकते हैं। किचन टॉल्स जो होती हैं एक बड़ा साइज़ का, छोटे साइज़ के। तो ये जो रेड वाला कप कपड़ा है ना, ये आप लोगों को काफ़ी पसंद आता है। स्पेशली मुझे भी पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद है। माइक्रो फाइबर है, बहुत अच्छा इसका सोकिंग पावर होता है, ड्राई जल्दी कर देता है चीज़ें। उसके बाद जो मैंने अभी ये दो ब्राउन कलर की विशाल से ही ख़रीदी थी, ये भी मुझे काफ़ी अच्छी लगी हैं। फिफ्टी नाइन में टू का सेट मिल गया था। और इस तरह की जो कार वगैरह के लिए आती हैं, इनको भी मैं आ, किचन में ही यूज़ करती हूँ। बहुत अच्छे टॉल्स हैं ये, माइक्रो फाइबर क्लॉथ है, किचन में काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होते हैं। इसके अलावा हमारी जो किचन में गंदगी वगैरह है वो भी जल्दी से साफ़ हो जाती है और इनको वॉश करने के बाद इनमें बैड स्मेल भी नहीं आती है। और अपनी किचन में एक जो हमारा क्लॉथ वॉश है, डिटर्जेंट है लिक्विड वाला, वो ज़रूर रखिएगा। आप हाथ लगे उन चीज़ों को साफ़ कर सकते हैं। हाथ धुलने के बाद एक, जैसे हम लोग किचन में काम करते हैं, सिंक वगैरह में बर्तन वॉश करते हैं, तो उसके लिए आप साइड में एक टॉल्स ज़रूर यूज़ करिए। जब भी अपने कपड़ों से ना पहुँच के आप इससे अपने हाथों को ड्राई कर सकते हैं, तो आपके जो रेगुलर क्लॉथ है पहनने वाले वो गंदे नहीं होंगे। एक और टिप, नेक्स्ट फेवरेट चीज़ है जो मेरी किचन में, वो है ये DIY क्लीनर, जो हर हफ्ते या पंद्रह दिन में मेरा ख़त्म हो जाता है और सबसे ज़्यादा DIY प्रोडक्ट है जो यही यूज़ होता है मेरा। सच में ये ऐसा लगता है कि बाहर से कुछ ख़रीदने की ज़रूरत ही नहीं है। इसमें सिर्फ लेना है हमारा रेगुलर वाइट विनेगर और बेकिंग सोडा एंड इसमें लिक्विड डिशवॉश डाल दीजिए और एक गिलास पानी, मतलब जितनी भी बोतल है उसको डाल लीजिए। आपकी किचन में एक स्प्रे बोतल रखना बहुत ज़रूरी है। बारिश के मौसम में जितनी भी चींटियाँ छोटी वाली आ जाती हैं, कॉकरोच आ जाते हैं, कीड़े मकोड़े आते हैं, आप रेगुलर अगर किचन को इससे क्लीन कर रहे हैं तो आपकी किचन से मैं दो दिन में सारे कीड़े मकोड़े जो भी चीज़ें हैं, चींटियाँ हैं, वो बिल्कुल से गायब हो जाएंगी। आप एक बार ज़रूर यूज़ करके देखिए, मतलब फेवरेट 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 है ये वाला प्रोडक्ट। रेनी सीजन हो और हमारे घर के राशन थोड़े बहुत डिस्टर्ब ना हो, ये हो ही नहीं सकता है। वैसे अगर जो लोग केयर नहीं करते हैं उनका डिस्टर्ब हो जाता है, जो रेगुलर उसमें केयर करते हैं उनका ये सारी चीज़ें राशन वगैरह ख़राब नहीं होता है। जैसे चीनी, चावल, आटा वगैरह हुए, इसमें कीड़े लगने के चांसेस काफ़ी बढ़ जाते हैं। तो इसमें आप क्या करिए, इस तरह के तेज़ पत्ते आप डाल सकते हैं। चीनी में चींटी वगैरह लग जाती हैं और ऐसे ही कीड़े मकोड़े आ ही जाते हैं, तिलूले वगैरह। तो इसमें आप डाल सकते हैं तेज़ पत्ता एंड एक है ये इलायची नहीं सॉरी लौंग <laughs> लौंग को डालिए, चार से पाँच दाने इसमें डाल दीजिए, मिक्स हो जाते हैं और मिक्स नहीं होते। स्मेल इसकी इतनी हार्ड होती है कि कोई भी तरह की चींटी, कीड़े मकोड़े इसके अंदर आएँगे ही नहीं। आप एक बार यूज़ करके देखिए। अभी मैंने क्या किया था, कुछ दिन के लिए ऐसे ही छोड़ दी थी तो इसमें चींटियाँ लग गई थी, बट मैंने चींटियों को हटा के इसमें लौंग डाल दी है। इसके बाद इसमें चींटियाँ लगने के कोई चांसेस नहीं है, काफ़ी दिन से रखी है, नहीं लगी हैं। एंड स्टील के अगर कंटेनर्स यूज़ कर रहे हैं ना तो उसमें चींटियाँ लगने के बहुत ज़्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं अगर एयर टाइट नहीं है तो। इस तरह से पॉली बैग लगा लीजिए, कैप लगाइए, उसके बाद आपके अंदर चींटियाँ नहीं रहेंगी, लॉन्ग टाइम तक ये सारी चीज़ें अच्छी रहेंगी। एक और बेस्ट DIY है, वो है ये। आप एक बार मेरे कहने पर इसको ज़रूर से यूज़ करिए। जैसे इस तरह का आपको कोई भी स्टैंड लेना है, एक दिया लेना है, अगर आपके पास डिफ्यूज़र नहीं है तो, अगर अगर डिफ्यूज़र है प्लग में लगाने वाला या कोई भी, तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। फ़िलहाल मैं DIY बना के बता रही हूँ और मैं इसको यूज़ भी कर लेती हूँ। सो दिए के ऊपर कपूर डालना है, दो तीन लौंग डालनी है और बस दिए को जलाना है। और ऊपर से जो दिए के ऊपर जो कपूर है ना, वो धीरे धीरे करके स्मेल छोड़ने लगेगा और बहुत अच्छी फ्रेगरेंस इसमें से आएगी। आप यकीन मानिए पूरे घर का जो इन्वायरमेंट है ना बिल्कुल चेंज हो जाएगा। बहुत ज़्यादा मतलब इफ़ेक्टिव है, बहुत ज़्यादा ही इफ़ेक्टिव है। एक बार ये भी मेरे कहने पर आप लोग ज़रूर करिएगा। इतनी अच्छी खुशबू इन्वायरमेंट घर का हो जाता है कि आप सोच भी नहीं सकते। तो ये वाला DIY बिल्कुल ज़ीरो ऑफ कॉस्ट है, आप घर पर ही कर सकते हैं, तो ज़रूर से ट्राई करिएगा। अब आती है हमारी बेसिक सी चीज़ें, जैसे कि शूज़ हुए, बच्चे स्कूल से आ रहे हैं उनके शूज़ से स्मेल आने लग जाती है, हल्के फुल्के गीले हो जाते हैं, मॉइस्चर आ जाता है, उसके लिए यूज़ कर सकते हैं इस तरह के न्यूज़पेपर। इसको काट के या ऐसे गोले से बनाकर इसके अंदर इंसर्ट कर दीजिए। इसके बाद जितना भी इसमें एक्स्ट्रा मॉइस्चर है, स्मेल है, वो गायब हो जाएगी। इसके अलावा आप टी बैग्स यूज़ कर सकते हैं, ग्रीन टी के बैग्स हैं जो उनके सैसे डाल कर रख सकते हैं, उससे भी इसकी स्मेल और मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लेता है और चली जाएगी। न्यूज़पेपर अब फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, उसमें पैसे नहीं लगते हैं, इसलिए ये वाला भी आइडिया परफेक्ट है। इसमें थोड़ा सा आप परफ्यूम डाल सकते हैं या एसेंशियल ऑयल्स ऑयल भी डाल सकते हैं, उससे भी काम बहुत अच्छा चल जाता है। अब आते हैं डॉरमेट्स, मोस्ट नेसेसरी चीज़ इन माय होम, मतलब सबके घर में बहुत ज़रूरी है, वो भी रेनी सीजन में तो और भी ज़्यादा। आप इस तरह के सेम माइक्रोफाइबर टाइप के ही डॉरमेट लीजिए जो सोकिंग पावर जिसकी ज़्यादा हाई होती है, इससे फिसलते नहीं है, नीचे रबड़ वगैरह रखा रह लगा रहता है। स्लीपर्स जब भी आ रहे हैं आप बाहर ही निकाल कर आइए, आप चाहे तो ग्रीन मैट भी डाल सकते हैं जिससे कि धूल मिट्टी निकल सके। वो मेरे नीचे वाले फ्लोर में डली है तो उसकी ज़रूरत मुझे नहीं पड़ती है, बट ये वाले तरीके काफ़ी ज़्यादा इफ़ेक्टिव होते हैं रेनी सीजन में, आप जो लोग ज़रूर से ट्राई करिएगा।
And I really hope guys आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और हेल्पफुल लगा होगा। कौन सी टिप आपको ज़्यादा पसंद आई और कौन सी आप ट्राई करते हैं ज़रूर से शेयर कीजिए। एंड चलिए मिलते हैं आपको एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye, tata and take care.